हाँ जी दोस्तों, क्या हाल चाल आप सभी के। सबसे पहले मेरे सभी फौजी भाइयों को जय हिंद जय भारत। तो आज की वीडियो आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट रहेगी। ये सीरीज चली हुई है 1000 को, माफ कीजिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट या फिर कह सकते हैं TOP-100 Question की। 1000 क्वेश्चन रहेंगे जीके और जीएस के, एक ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है और इसमें आपके हर लेवल के क्वेश्चन भी ऐड करे रहेंगे। ये मॉक टेस्ट नंबर 6 रहेगा, सभी ट्रेड के लिए इंपॉर्टेंट वीडियो रहेगी। तो जल्दी से सभी दोस्त जो लाइव जुड़ चुके हैं जल्दी से वीडियो को लाइक और वीडियो शेयर कर दीजिएगा। और स्पेशल वीडियो है 24 अप्रैल आर्मी एग्जाम के लिए। चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, Which Indus valley site was located in Gujarat? Gujarat में कौन सा सिंधु घाटी स्थल स्थित है? लोथल, धोलावीरा, एवी दोनों या इनमें से कोई नहीं। गुजरात में कौन सा सिंधु घाटी स्थल स्थित है? लोथल और धोलावीरा, इन दो ही राइट आंसर रहेंगे। तो ऑप्शन नंबर सी लोथल और धोलावीरा जो है ये दोनों के दोनों स्थान कहां पर स्थित है? गुजरात राज्य में स्थित है, जो कि सिंधु घाटी स्थल से या फिर सिंधु घाटी स्थल से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर 2 आपके सामने है, the real name of Sikandar Lodi was. Sikandar Lodi का वास्तविक नाम क्या था? अहमद खां, अकबर, निजाम खां या इनमें से कोई नहीं। सिकंदर लोदी का वास्तविक नाम क्या था? Nizam Khan. Option number A Nizam Khan इसका राइट आंसर रहेगा। सिकंदर लोदी से याद रखते हैं इसका शासनकाल जो रखा था अट्ठा, चौदह सौ उनानवे से लेकर 1517 तक रहा था। और इसने जो है किसकी स्थापना करवाई थी? मोस्ट इंपोर्टेंट पूछता है, सिकंदर लोदी द्वारा 1504 में किसकी स्थापना करी गई थी? बिल्कुल सही दोस्तों, किसकी? आगरा शहर की स्थापना करी गई थी। क्वेश्चन नंबर 3 आपके सामने है, शिमला सम्मेलन का आयोजन किसने किया था? 1945 में शिमला सम्मेलन हुआ, इसका आयोजन किसके द्वारा किया गया था? Lord Wavell, Lord Mountbatten, Lord Ripon या फिर लॉर्ड लिटन। 1945 में शिमला सम्मेलन की आयोजन जो है लॉर्ड वेवेल द्वारा किया गया था। किसके द्वारा? लॉर्ड वेवेल द्वारा किया गया था। ऑप्शन नंबर ए दोस्तों राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर 4 है, किस ग्रह के सबसे अधिक उपग्रह हैं? शनि, बृहस्पति, अरुण या फिर Neptune. Which planet has the highest number of satellite? Saturn, Jupiter, Arun, Neptune. सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ए दोस्तों। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट नहीं रहेगा। ऑप्शन नंबर ए शनि ग्रह के सबसे अधिक उपग्रह हैं, वर्तमान में बात हो रही है। अब कितने उपग्रह हैं इस पर भी डिस्कस कर लेते हैं।
शनि ग्रह के वर्तमान में 82, 82 यानी बयासी उपग्रह हैं। उसके बाद आपका आता है नंबर दो पर जुपिटर। जुपिटर के कितने उपग्रह हैं? 79 उपग्रह हैं। और जुपिटर से आपको याद रखना है सेकंड लार्जेस्ट प्लेनेट, दूसरा सबसे बड़ा उपग्रह है सोलर सिस्टम का कौन? जुपिटर। फिर आपको नाम याद रखना है एक उपग्रह, उसका नाम आपने सुना होगा क्या? गैनीमेड। गैनीमेड नाम आपने, आपने सुना होगा। तो गैनीमेड जो है सबसे बड़ा उपग्रह है। क्या है? सबसे बड़ा उपग्रह है, जो कि किसका उपग्रह है? ये आपका जुपिटर का उपग्रह है। तो याद रख लीजिएगा गैनीमेड जो है ये सबसे बड़ा उपग्रह है जो कि जुपिटर का उपग्रह है। क्वेश्चन नंबर पांच आपके सामने है, सुमित्रा द्वीप किस देश में स्थित है? Sumatra island is located in which country? Indonesia, West Indies, New Zealand या फिर ऑस्ट्रेलिया। सुमित्रा द्वीप किस देश में स्थित है? इंडोनेशिया में स्थित है। ऑप्शन नंबर ए इंडोनेशिया इसका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर छह आपके सामने है, शिव समुद्रम जलप्रपात भारत के किस राज्य में स्थित है? Shiva Samudram waterfall is located in which Indian state? Karnataka, Madhya Pradesh, Bihar या फिर ओडिशा। शिव समुद्रम जलप्रपात कहां पर स्थित है? कर्नाटक राज्य में स्थित है। और इससे इंपॉर्टेंट याद आपको रखना है ये कौन सी नदी पर है? ये आपका कावेरी नदी पर बनाया गया या फिर कावेरी नदी पर बना हुआ है शिव समुद्रम जलप्रपात। और Shiva Samudram hydel project, Shiva Samudram hydro electric power station जो है ये एशिया का, भारत का नहीं, याद रखें एशिया का पहला इलेक्ट्रिक पावर स्टेशन था जो कि कब बना था? 1902 में बना था। यह भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यह भी पूछ सकता है। क्वेश्चन नंबर सात है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद संवैधानिक उपचारों के अधिकारों से संबंधित है? संवैधानिक उपचारों के अधिकार से संबंधित है आर्टिकल 14, आर्टिकल 16, आर्टिकल 25 या फिर आर्टिकल 32। तो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर डी, आर्टिकल 32 जो है यह संवैधानिक उपचारों के अधिकार से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर आठ है, Which vice president of India has shortest term? Bharat के किस उपराष्ट्रपति का कार्यकाल सबसे कम था? ऑप्शन है V D Jatti, doctor S D Sharma, doctor K R Narayan, माफ करिए डॉक्टर नहीं लगा, के आर नारायण या फिर बी बी गिरी। इनमें से किस उपराष्ट्रपति का कार्यकाल जो है सबसे कम था? सही आंसर रहेगा V V Giri. V V Giri जो थे ऑप्शन नंबर डी, याद रखिए इनका कार्यकाल कितना था? इनका कार्यकाल मैक्सिमम जो था एक साल 355 दिन का था। कितने का? एक साल 355 का था। चलिए आपको बस एक क्वेश्चन बताना है, यहां से सिंपल सा क्वेश्चन पूछूंगा, आपको बताना है किस उपराष्ट्रपति का कार्यकाल जो था ये सबसे अधिक था।
क्वेश्चन नंबर नाइन है, किस भारतीय राज्य में सबसे अधिक संसदीय निर्वाचन क्षेत्र स्थित है? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र या फिर बिहार। किस भारतीय राज्य में सबसे अधिक संसदीय निर्वाचन क्षेत्र स्थित है? Uttar Pradesh, option number A इसका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर दस आपके सामने है, White revolution is related to, श्वेत क्रांति का संबंध किससे है? दूध उत्पादन से, कुक्कुट उत्पादन से, तिलहन उत्पादन से या इनमें से कोई नहीं। व्हाइट रेवोल्यूशन किससे संबंधित थी? सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ए, मिल्क उत्पादन यानी दूध से या दूध उत्पादन से संबंधित थी कौन? श्वेत क्रांति। ये शुरुआत मेरे ख्याल से किसके द्वारा करी गई थी? अमूल द्वारा। किसके द्वारा? अमूल द्वारा जो है इसकी शुरुआत करी गई थी दूध क्रांति की। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, पहला संश्लेषित कार्बनिक यौगिक कौन सा था? Which was the first synthetic organic compound? Option है glycol, glycol, chloroform, oxalic acid या फिर यूरिया। पहला संश्लेषित कार्बनिक यौगिक कौन था? यूरिया, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर रहेगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्लूटेन किसमें पाया जाने वाला प्रोटीन है? Gluten is a protein found in दूध, गेहूं के आटे में, चावल में या फिर अंडे में। ग्लूटेन किसमें पाया जाने वाला प्रोटीन है? तो दूध के आटे में पाया जाता, माफ कीजिए, गेहूं के आटे में या फिर गेहूं में पाया जाने वाला प्रोटीन होता है जिसका नाम क्या होता है? ग्लूटेन आपका होता है। क्वेश्चन नंबर तेरह है, Gautam Buddha was born at, Gautam Buddha का जन्म कहां पर हुआ था? बोध गया में, लुम्बिनी में, सारनाथ में या फिर कुशीनगर में। यहां से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका बनता है, गौतम बुद्ध की जन्म कौन से वर्ष हुआ था? तो गौतम बुद्ध का जन्म हुआ था लुम्बिनी, नेपाल में। नेपाल लुम्बिनी याद रखें, लुम्बिनी जो है ये इंडिया और चाइना, माफ कीजिए, इंडिया और नेपाल के बॉर्डर पर आता है। और साथ में यह भी याद रखना है, गौतम बुद्ध का जन्म जो है कब हुआ था, कितनी बीसी में हुआ था? फाइव सिक्स थ्री, पांच सौ तिरसठ बीसी में जो है गौतम बुद्ध का जन्म हुआ था। इनकी मृत्यु जो है कब हुई थी? चार सौ तिरासी बीसी में, ठीक है, चार सौ तिरासी बीसी में जो है इनकी मृत्यु हुई थी। कहां पर? कुशीनगर में इनकी मृत्यु हुई थी। कहां पर? कुशीनगर, उत्तर प्रदेश में इनकी मृत्यु हुई थी। क्वेश्चन नंबर चौदह है, अकबर किस उम्र में सम्राट बना था? Akbar become emperor at the age of चौदह, माफ कीजिए, तेरह साल में, पंद्रह साल में, सोलह साल में या फिर अठारह साल में। अकबर ने अपने सम्राट की उपाधि जो है कितने वर्ष में आधे, आ, कितने वर्ष में अपनाई थी? तो तेरह वर्ष में अपनाई थी। ऑप्शन नंबर ए दोस्तों राइट रहेगा।
और दोस्तों वीडियो थोड़ी स्लो लग रही हो तो आप तो इसे जो है 1.5 मल्टीप्लिकेशन में देख सकते हो। बाकी जल्दी बोलता हूँ क्वेश्चन गलत हो जाते हैं, ठीक है, याद रखें जल्द जब भी मैं जल्दी बोल दूंगा तो क्वेश्चन थोड़े से गलत हो जाएंगे या फिर गलत मैं इन्हें पढ़ दूंगा। क्वेश्चन है अदा अकाल तख्त किसके द्वारा बनाया गया था? The Akal Takht was build by Guru Ramdas, Guru Tegh Bahadur, Guru Har Gobind या फिर गुरु नानक की। नानक जी होगा या फिर गुरु नानक। तो किसके द्वारा अकाल तख्त की स्थापना करी गई थी? किसके द्वारा? गुरु हरगोविंद द्वारा। कब? माफ कीजिए, किसके द्वारा? हरगोविंद द्वारा जो है कहां पर? अमृतसर में करी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, और दोस्तों वीडियो में जो भी दोस्त लाइव जुड़े हैं जल्दी से वीडियो को लाइक और वीडियो को शेयर कर दीजिए। क्वेश्चन है, भारतीय सिविल सेवा के लिए चुने गए पहले भारतीय कौन थे? The first Indian selected for Indian civil seva was C R Das, Lala Lajpat Rai, V G Tilak या फिर सत्येंद्र नाथ टैगोर। भारत के पहले सिविल सेवा के अधिकारी कौन थे? Satyendra Nath Tagore, option number D Satyendra Nath Tagore इसका राइट आंसर और रहेगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, which planet has called it evening star? किस ग्रह को संध्या का तारा कहा जाता है? मंगल, बुध, शुक्र या फिर बृहस्पति। किस ग्रह को संध्या का तारा कहा जाता है? तो वीनस यानी शुक्र को संध्या और क्या कह सकते हैं मॉर्निंग और इवनिंग स्टार भी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर अठारह है, कौन सा भारतीय राज्य केंद्र शासित प्रदेश अंतर्राष्ट्रीय भूमि सीमा साझा नहीं करता? Which Indian state UT state does not share an one international land boundary? Jammu Kashmir, Uttar Pradesh, Bihar या फिर मध्य प्रदेश। सिंपल आंसर है मध्य प्रदेश इसका राइट आंसर रहेगा, ऑप्शन नंबर डी। अब जम्मू कश्मीर से याद रखें, जम्मू कश्मीर के तीन सीमा लगती है किसके साथ? पहली तो आपको किसके याद रखनी है? पहली तो आपको चाइना, ठीक है, चाइना, दूसरी आपको पाकिस्तान भूलेगा नहीं, ठीक है, चाइना और पाकिस्तान कभी नहीं भूलेगा, और अफगानिस्तान आपको याद रखना है। अफगानिस्तान के साथ जो है भारत की सबसे कम सीमा लगती है, जो कि कहां पर लगती है? अफगानिस्तान जम्मू कश्मीर के साथ लगती है। फिर आपको नेपाल और बिहार याद रख, माफ कीजिए उत्तर प्रदेश याद रखना है, उत्तर प्रदेश के साथ जो है नेपाल की सीमा लगती है, बिहार के साथ भी किसकी देश की? नेपाल की सीमा लगती है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस आपके सामने है, खेतड़ी इज फेमस फॉर, खेतड़ी किसके लिए प्रसिद्ध है? एल्यूमिनियम, उर्वरक, तांबा या फिर सोना। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, खेतड़ी किसके लिए प्रसिद्ध है? किसके लिए प्रसिद्ध है? कॉपर के लिए प्रसिद्ध है। ऑप्शन नंबर सी दोस्तों राइट और रहेगा। क्वेश्चन नंबर बीस आपके सामने है, fuse wire is made of an alloy of, fuse तार किसकी मिश्र धातु का बना होता है? टिन सीसा, टिन कॉपर, सीसा तांबा या फिर तांबा और चांदी।
फ्यूज तार बना होता है। किसका बना होता है? टिन और लेड का बना होता है। किसका? टिन और सीसा यानी लेड का बना होता है। ऑप्शन नंबर ए दोस्तों राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर 21 है, इनमें से सबसे ऊंचा पर्वत कौन सा है? Out of this which one is the highest mountain? Kanchenjunga, Nanda Devi, Kamet पर्वत या फिर त्रिशूल। सबसे ऊंचा पर्वत कौन सा है? बस तीन पर्वत याद रखते हैं, माउंट एवरेस्ट नंबर वन पर, के टू जो है नंबर टू पर, और तीसरा कौन आता है? तीसरा आपका आता है कंचनजंगा। कंचनजंगा जो है ये सबसे बड़ा भारत का कह सकते हैं, भारत में ऐसे दो आते हैं के टू और कंचनजंगा, तो तीसरे पर आपका आता है कंचनजंगा। तो ऑप्शन नंबर ए कंचनजंगा जो है इनमें से, इनमें से ठीक है, इनमें से सबसे ऊंचा पर्वत है। क्वेश्चन नंबर 22 है, आर्य समाज की स्थापना किसके द्वारा करी गई थी? Arya Samaj was founded by Raja Rammohan Roy, Vivekananda, Dayanand Saraswati या इनमें से कोई नहीं। आर्य समाज की स्थापना किसने करी थी? स्वामी दयानंद सरस्वती ने करी थी। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर रहेगा। और साथ में याद रखिए आर्य समाज की स्थापना जो है किस कब की गई थी? 10 अप्रैल 1875 को करी गई थी। किसके द्वारा? स्वामी दयानंद सरस्वती द्वारा। क्वेश्चन नंबर बाईस तेईस है, the non cooperation movement start in which year? असहयोग आंदोलन की शुरुआत कब हुई थी? 1920 में, 1930 में, 1935 में या फिर 1942 में? डेट पूरी याद रखनी है। असहयोग आंदोलन या फिर नॉन कॉपरेशन मूवमेंट स्टार्ट कब हुआ था? 1 अगस्त कब? 1920 को। ऑप्शन नंबर ए 1920 में इसकी शुरुआत हुई थी। चलिए आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि असहयोग आंदोलन की शुरुआत जो है किसके द्वारा करी गई थी, उस व्यक्ति का नाम आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 24 आपके सामने है, जीपीएस स्टैंड फॉर, जीपीएस किसके लिए खड़ा है? ग्लोबल पोजीशन सिस्टम, ग्लोब माफ कीजिए, globe position system, global positioning system, global pointing system या इनमें से कोई नहीं। जीपीएस का पूरा मीनिंग क्या होता है? Global positioning system. Option number A, option number B इसका राइट आंसर रहेगा। ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम जीपीएस की फुल फॉर्म होती है। क्वेश्चन नंबर 25 है, Rauf is folk dance of which Indian state? Rauf किस भारतीय राज्य का लोक नृत्य है? चंडीगढ़, जम्मू, गोवा या फिर गुजरात। अब जम्मू कश्मीर भी आपको देखने को मिल सकता है, पर कश्मीर अलग हो चुका है, तो आपको अब जो है जम्मू देखने को मिलेगा। तो राउफ जो है ये भारत के किस राज्य का लोक नृत्य है? जम्मू का नृत्य है। ऑप्शन नंबर बी इसका दोस्तों राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर 26 आपके सामने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, which is the old name of Iran? Iran का पुराना नाम क्या है?
निप्पॉन, मलाया, साइलोन या फिर फ्रांस यानी प्रशिया, ठीक है। प्रशिया आपको याद रखना है, फ्रांस नहीं, फ्रांस नहीं याद रखना है, ठीक है, प्रशिया। तो ईरान का पुराना नाम क्या है? प्रशिया इसका पुराना नाम है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर रहेगा। और ईरान आप याद रखें, ईरान से आपको दो यादें याद रखनी है, इसकी कैपिटल और इसकी करेंसी। तो ईरान की कैपिटल क्या है? ईरान की कैपिटल है तेहरान। क्या है? तेहरान। तेहरान जो है इसकी कैपिटल और इसकी करेंसी क्या है? इसकी करेंसी है रियाल। क्या है? रियाल। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, the headquarter of the Asian Development Bank is located which place? एशियाई विकास बैंक का मुख्यालय किस स्थान पर स्थित है? बीजिंग चीन में, हांगकांग में, मनीला फिलीपींस में या फिर नई दिल्ली भारत में। एशियाई बैंक का मुख्यालय कहां पर स्थित है? मनीला में स्थित है। और एशियाई बैंक की स्थापना कब हुई थी? 19 दिसंबर 1966। 19 दिसंबर 1966 को जो है एशिया बैंक की स्थापना हुई थी। क्वेश्चन नंबर 28 आपके सामने है, Which mirror is used as a back view mirror in vehicle? वाहनों में बैक व्यू मिरर के रूप में किस दर्पण का प्रयोग किया जाता है? यानी जो ड्राइवर होता है पीछे देखने के लिए उससे लिए कौन से दर्पण का प्रयोग किया जाता है? उत्तल दर्पण, अवतल दर्पण, समतल दर्पण या इनमें से कोई नहीं। तो आपको सिंपल सा आंसर है कन्वेक्स मिरर यानी उत्तल दर्पण इसका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 29 है, bronze is an alloy of पीतल किसका मिश्रण होता है? तांबा और टिन का, तांबा और सुरमा का, तांबा और टिन का या फिर कॉपर और जिंक का। कॉपर किसका मिश्रण होता है? सही आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर डी कॉपर और जिंक इसका राइट आंसर रहेगा। कॉपर और जिंक का मिश्रण होता है ब्रॉन्ज यानी पीतल। क्वेश्चन नंबर 30 है, typhoid is caused by, typhoid किसके कारण होता है? वायरस, जीवाणु, फंगस या फिर प्रोटोजोआ। टाइफाइड किसके द्वारा होता है? तो बैक्टीरिया द्वारा होने वाली बीमारी है typhoid. Option number A bacteria इसका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 31 है, which is the Upaveda of Rigveda? Rigveda का उपवेद कौन सा है? आयुर्वेद, शिल्पवेद, गंधर्ववेद या फिर धनु धनुर्वेद। गंधर्ववेद, धनुर्वेद, ये तीनों याद रखने हैं। आयुर्वेद, गंधर्ववेद, धनुर्वेद। तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? ऋग्वेद का उपवेद है आयुर्वेद। क्या? आयुर्वेद। आयुर्वेद, आयुर्वेद किससे संबंधित है? तो आयुर्वेद जो आपको पता है मेडिसिन से संबंधित है। किससे संबंधित है? मेडिसिन से संबंधित है। फिर याद रखना है, गंधर्व वेद। गंधर्व वेद जो है ये किस वेद का उपवेद है? सामवेद का। किसका? सामवेद का उपवेद है गंधर्व वेद। धनुर्वेद याद रखते हैं, धनुर्वेद जो है ये किस वेद का क्या है? उपवेद है। तो धनुर्वेद जो है ये किस वेद का है? ये है यजुर्वेद का। किसका? यजुर्वेद का। यजुर्वेद का। यजुर्वेद का क्या है? उपवेद है धनुर्वेद। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 32 है, पृथ्वीराज रासो पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई थी? Prithviraj Raso book was written by Chandwardai, Utvi, Alberuni या फिर फिरदौसी। राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ए, चंदवर दाई द्वारा जो है, चंदवर दाई, चंदवर दाई द्वारा जो है पृथ्वीराज रासो लिखी गई थी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लास्ट क्वेश्चन है, किस दिल्ली सुल्तान ने या किस दिल्ली के सुल्तान ने रक्त और लौह नीति को अपनाया था? ब्लड एंड आयरन पॉलिसी को किस मुगल शासक ने अपनाया था? बलबन ने, इल्तुतमिश ने, अलाउद्दीन खिलजी ने या फिर मोहम्मद बिन तुगलक ने? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सही आंसर रहेगा बलबन। बलबन द्वारा जो है रक्त एवं लौह नीति को अपनाया गया था। ऑप्शन नंबर ए इसका सही रहेगा। चलिए दोस्तों जल्दी से बताइए कितने क्वेश्चन आपके सही थे। जितने क्वेश्चन आपके सही होते हैं कमेंट बॉक्स में जरूर बताना है और वीडियो पसंद लगे तो वीडियो को लाइक और वीडियो को शेयर भी करना है। चलिए मिलते हैं एक और शानदार वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए, अपने घर वालों का ख्याल रखिए। जय हिंद, जय।